अगले सीजन आईपियल में सीएसको को चैंपियन बनाकर मानेंगे महन सिंग धुनी जाने क्या है बड़ी वचा है नमस्कार दोस्तों स्वागत एक पर फिर से आप सभी का आपके अपनी यूटूब चनल इसके स्पोर्ट के एक और नई वीडियो में दोस्तों इस वीडियो हमको बताने वाले कि ऐसा क्यों लग रहा है कि आईपियल 2023 में चिन्नाई सुपर किंग ही चैंपियन बनेगी तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए वीडियो मलाज तक बने रहें और फाथी आप भी महन सिंग धुनी को एक सफल कप्तान मानते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें दोस्तों महन सिंग धुनी यह सिर्फ नाम ही नहीं बलकि दुनिया भर के लाखों फैंस के लिए या एक इमोशन है इस नाम को सुनता ही लाखों करोड़ो फैंस के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है यही वज़ा है कि साल 2019 में अंतर रा इसकमाल नहीं कर पाई लेकिन फिर भी उनकी टीम को फैंस ने पूरे सीजन सफोर्ट दिया है इस बीच आईपियल 2022 के खत्म होने के बाद एक बार फिर एमेस धुनी सुर्ख्यों में आ गए हैं इसके पीछे की वज़ा बड़े ही बेहत खास है तरसल पिछले एक दो दिनो से एमेस धुनी का एक वीडियो सोसल मीडियो पर तेजी से वाइरल हो रहा है इस वीडियो में धुनी जमकार ट्रेनिंग करते हुए नजर आ रहे हैं उनकी इस वीडियो पर फैंस तरह तरह के रीक्शन भी दे रहे हैं जिस पर लगन के साथ माही इस वीडियो को कफरत करते हुए दिखाई दे रहे हैं उसे देखने के बाद कई फ्रेंज को मानना है कि फिटनस के मामले में कई विरार कोहली और कई युवा खिलाडियों को माद दे तो चिन्नाई ने 14 में से 4 मैं जीत कर पॉइंट टेबल में नवे पाइदान पर थी अब देखना ये दिलचस्पूगा की अगले सीजन में धूनी की टीम किस तरह से वापसी करती है तो दोस्तों आज की अपडेट हों पस इतना ही आपको क्या लगता है आईपल 2023 में चैन्नाई सुपर किंग चैंपियन बनेगी या नहीं आप अपनी मातपूर है कमेंट सेक्शन होता है फाथ ही वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें और क्रिकट जगत की अनजानकारियों लिए चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों मिलते हैं नेक्ट आप डेट में तब तक के लिए नमस्कार